Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं नीट रूट्स। और आज के इस सेशन के अंदर हम देखने वाले हैं कि कैसे आप Burp Suite का यूज करके information gathering कर सकते हैं। तो उसके लिए हम मूव करते हैं अपने Burp Suite के अंदर। सो, सबसे पहले हम यहाँ पर क्लिक करेंगे एप्लीकेशन के अंदर। उसके बाद हम फेवरेट्स में देखेंगे, यहाँ पर हमारे पास Burp Suite है। उसके बाद हम इसको इंटर करेंगे एंड then ये स्टार्ट हो जाएगा। बट किसी किसी के Burp Suite में क्या होता है कि वहाँ पर एरर आता है या फिर वहाँ पर कुछ क्वेश्चंस करते हैं, तो वहाँ पर आपको सिंपली ओके करके इसको ओपन कर देना है। ये मेरा कम्युनिटी एडिशन है, बट मेरे पास प्रोफेशनल भी है, उसका सेटअप भी मैं आपको दिखा दूंगा कि कैसे उसको करना है। तो ये ओपन हो चुका है, तो इसको आप सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है और फिर यहाँ पर डिफ़ॉल्ट ही हमें यूज करना है, तो उसके लिए भी हम स्टार्ट कर देंगे। सो गाइस, हमारा Burp Suite open हो चुका है और अब इसको हम सेटअप कर देते हैं। तो सेटअप करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सिंपली हमें सबसे पहले अपने ब्राउजर पर मूव करते हैं। यहाँ पर ब्राउजर के अंदर आने के बाद हमें क्या करना है, सिंपली हमें सेटिंग के अंदर जाना है और फिर हमें यहाँ पर टाइप करना है एक्स वाई। उसके बाद हम इसको इंटर कर देंगे और यहाँ पर हमारा सेटिंग आ जाएगा एक्स वाई। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका auto detect proxy setting open होगा, बट यहाँ पर आपको मैनुअल में करके एच टी टी प्रॉक्सी में ये जो I P address है इसको हम Burp Suite से कलेक्ट करके यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो इसके लिए हम प्रॉक्सी के अंदर जाएंगे और फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉक्सी सेटिंग, इसको आपको ओपन करना है और फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं जो आईपी एड्रेस है यहाँ से आपको दिख जाएगा। तो इस पर आप क्लिक करेंगे और अगर आप किसी लोकल मशीन या फिर लोकल होस्ट पर कर रहे हैं तो वहाँ पर जो आईपी एड्रेस है और जो पोर्ट है उसको आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जिसके लिए हम यहाँ पर एडिट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं अपने हिसाब से आप यहाँ पर पोर्ट चेंज कर सकते हैं। आप जैसे कि यहाँ पर आप सिंपली 8081 टाइप करके इंटर कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर रिक्वेस्ट हैंडलिंग में देख सकते हैं और सर्टिफिकेट में देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको कस्टम सर्टिफिकेट ऐड करना होता है, तो जिसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ से हम फाइल को सिलेक्ट करेंगे। तो हमें पहले सर्टिफिकेट डाउनलोड करना पड़ेगा, जिसके लिए हम क्या करेंगे, इसको मैं मिनिमाइज़ करता हूँ और हम ब्राउज़र पर जाते हैं और यहाँ पर हम टाइप करते हैं, इसको मैं मैक्सिमाइज़ कर देता हूँ और यहाँ पर हम टाइप करते हैं एच टी टी पी बॉप, उसके बाद इसको इंटर कर देते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सी ए सर्टिफिकेट, इस पर आपको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। तो मेरे पास ये ऑलरेडी डाउनलोडेड है, इसलिए मैं इसको अब डिलीट कर दूंगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है और अब इसको मैं कट करता हूँ और फिर इसको मैं मिनिमाइज़ करता हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपने Burp Suite के अंदर। तो इसको मैं मैक्सिमाइज़ कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे डाउनलोड फोल्डर के अंदर मेरा सर्टिफिकेट है, जिसके लिए हम डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं C A cert dot D E R और इस पर क्लिक करके हम ओपन कर देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा जो सर्टिफिकेट है वो यहाँ पर ऐड हो चुका है। सो यहाँ पर पासवर्ड कंपलसरी है, इसलिए हम यहाँ पर पासवर्ड डाल देते हैं।
उसके बाद ओके कर देते हैं। सो गाइज इसको मैंने ऑलरेडी इस आईपी पर रन कर रखा है, इसलिए ये ऐड नहीं हुआ, तो हम इसको अब एडिट करेंगे। सो गाइज ट्राई अगेन करने के बाद यहाँ पर हमारा ten dot zero dot two dot one five eight zero eight zero port पर ये ऐड हो चुका है और यहाँ पर हमारा सर्टिफिकेट भी ऐड हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे कि अपने जो ब्राउज़र के अंदर हमने आईपी एड्रेस डाला था उसको हम एडिट करके ये वाला आईपी एड्रेस ऐड करेंगे। तो हम मूव करते हैं अपने ब्राउज़र के ऊपर और फिर सेटिंग के अंदर ten dot zero dot two dot one five, I think अभी ठीक है, ऑलराइट। सो गाइस अब इसको ओके कर देते हैं और फिर हम यहाँ पर सर्टिफिकेट को भी ऐड कर देते हैं, जिसके लिए हम यहाँ पर सर्च करेंगे सर्टिफिकेट और फिर यहाँ पर हम व्यू सर्टिफिकेट पर क्लिक करेंगे और फिर इंपोर्ट पर क्लिक करके ये सर्टिफिकेट मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, इसीलिए आप जब स्टार्टिंग में करेंगे तो आप जैसे ही इंपोर्ट करेंगे उसके बाद आपको इंपोर्ट करने के बाद ओके कर देना है। तो मैं इसको ओके कर देता हूँ। तो यहाँ पर मेरा सर्टिफिकेट ऑलरेडी एडेड है और फिर मैं इसको यहाँ से मिनिमाइज़ करता हूँ और फिर हम न्यू टैब ओपन करके यहाँ पर टाइप करते हैं गूगल डॉट कॉम। पहले हम इंटरसेप्ट को ओपन कर लेते हैं, ऑन हो चुका है। मिनिमाइज़ करके हम यहाँ पर टाइप करते हैं गूगल डॉट कॉम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो burp suite है वो रन कर चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी हमने सर्च किया है उसका जो रॉ इन्फो है वो हमको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं एक्सेप्ट लैंग्वेज, उसके बाद accept encoding, content type, content length, connection, pragma, cache control और बहुत सारे इन्फो लाइक यहाँ पर हैक्स में भी आप चेक कर सकते हैं, हमारे पास बहुत सारे इन्फो आ चुका है। और फिर हम एच टी टी पी हिस्ट्री में जाकर देख सकते हैं कि हमने क्या क्या सर्च कर रखा है। और फिर हम वेब सॉकेट्स के अंदर जाकर देख सकते हैं कि हमने कौन सा ब्राउजर यूज कर रखा है और कैसे हमारा जो रिक्वेस्ट था उसका रिस्पॉन्स आया हुआ है। इसी तरह से हम इंटरसेप्ट में जाते हैं और यहाँ पर हम रॉ के अंदर जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास जो भी इन्फो आया है आप इस तरह से कलेक्ट कर सकते हैं। एंड सेकेंड थिंग इज़, अगर आपका ब्राउज़र से ये नहीं हो रहा है या फिर आप ब्राउज़र में अपना सर्टिफिकेशन ऐड नहीं कर पा रहे हैं या फिर मान लो आप burp suite को अच्छे से सेटअप नहीं कर पा रहे हैं, तब भी आप यहाँ से ब्राउज़र को ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा क्रोमियम ब्राउज़र ओपन हो चुका है। और अब हम यहाँ पर टाइप करते हैं गूगल डॉट कॉम, उसके बाद इंटर करते हैं। I think मैंने सर्टिफिकेट फायरफॉक्स ब्राउज़र में ऐड कर रखा है इसलिए ये चल नहीं रहा है। बट डोंट वरी, अगर आपने सर्टिफिकेशन अपने फायरफॉक्स पे ऐड नहीं कर रखा है तो आप डायरेक्टली यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा ओपन ब्राउज़र का, आप वहाँ पर क्लिक करके डायरेक्टली इसको ओपन कर सकते हैं।
और फिर वहाँ पर आपका जो भी वेबसाइट है उसको टाइप करके आप अपने जो भी रॉ इन्फॉर्मेशन है वो सब निकाल सकते हैं। हम यहाँ पर देख सकते हैं रिक्वेस्ट एट्रीब्यूट्स को। तो हमारे पास दो रिक्वेस्ट आ चुके हैं और यहाँ पर हमारे पास रिक्वेस्ट हेडर भी आ चुका है। सो आप इन सबको चेक कर सकते हैं। And the main thing is हमें यहाँ पर बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिल चुके हैं। एंड सेकंड थिंग इज़ आपको मूव करना है टारगेट के अंदर और फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं आपने जितनी भी रिक्वेस्ट यहाँ पर सेंड की है वो सभी चीज़ों का डिटेल्स आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो अभी हम इसको रिफ्रेश करते हैं। इसके बाद हम मूव करते हैं टारगेट के ऊपर। यहाँ पर टारगेट पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने गूगल डॉट कॉम को सर्च किया था और फिर यहाँ पर हमारे पास स्लैश फोल्डर आ चुका है। इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमने बहुत सारे रिक्वेस्ट सेंड कर रखी है। तो अब हम चेक कर लेते हैं हमारे पास कौन कौन से रेस्पॉन्स आए हुए हैं, जिसके लिए हम रेस्पॉन्स पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास यूआरएल है, कंटेंट टाइप है, उसके बाद कंटेंट सिक्योरिटी रिपोर्ट है और फिर आप यहाँ पर डेट और एक्सपायर्स क्या के control server, content length, XSS protection, X frame options और इनके एचटीएमएल फ्रेम को भी देख सकते हैं। इसी तरह से आप बहुत सारे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। और आगे हम Burp Suite का फुल ट्यूटोरियल्स लाने वाले हैं, जहां पर आपको basic to advance Burp Suite use करना सिखाया जाएगा। सो गाइस, ये था हमारा आज का सेशन, जिसके अंदर हमने देखा कि कैसे आप Burp Suite का यूज करके किसी भी वेबसाइट का information gathering कर सकते हैं। और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, stay safe, stay secure.